नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे हरियाणा के अंदर ANM, स्टाफ नर्स और Lab Technician की वैकेंसीज हैं जो कि आ चुकी हैं और अब की बार ये वैकेंसीज रहने वाली हैं Jhajjar डिस्ट्रिक्ट की। ठीक है, कितनी क्या कुछ वैकेंसी है, कैसे अप्लाई करना है, कहाँ पे आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, वो सब चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहे। सबसे पहले अगर हम लोग वैकेंसीज के बारे में बात करें तो Lab Technician की वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। सात वैकेंसीज यहाँ पे दे रखी हैं Lab Technician की, दो वैकेंसीज यहाँ हैं, एक वैकेंसीज यहाँ है और चार वैकेंसीज यहाँ हैं। ठीक है, यानी कि सात और दो नौ और एक दस और चार चौदह, टोटल चौदह वैकेंसीज Lab Technician की रहने, रहने वाली हैं। डिप्लोमा और डिग्री जो Lab Technician कर रखा है वो अप्लाई कर सकता है। उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस को इनका एग्जाम होने वाला है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें ANM की वैकेंसी के बारे में तो यहाँ पे सीरियल नंबर तेरह, चौदह और पंद्रह नंबर पे ANM की वैकेंसीज दे रखी हैं, यानी कि तीन, दस, तेरह और तीन, सोलह, टोटल सोलह वैकेंसीज ANM की यहाँ पे रहने वाली है, जिसका एग्जाम चौबीस जनवरी को होने वाला है। ठीक है, इसके बाद हम लोग बात करें यहाँ पे स्टाफ नर्स की रिगार्डिंग, तो स्टाफ नर्स की सीरियल नंबर सोलह और सत्रह पे दे रखी है। सात वैकेंसीज यहाँ पे रहेंगी और एक वैकेंसी यानी कि टोटल आठ वैकेंसी स्टाफ नर्स की Jhajjar डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है। बीएससी नर्सिंग और जो जीएनएम के फ्रेशर कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। कंडीशन ये है कि जो हरियाणा का रजिस्ट्रेशन आपके पास होना चाहिए फॉर्म अप्लाई के टाइम पे। अठारह से बयालीस साल की एज आप लोगों के फॉर्म अप्लाई के लिए रहेगी। और स्टार्टिंग में जो क्या है इसका पे स्केल तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ के अकॉर्डिंग मिलने वाला है। पाँच साल के बाद जो आप लोगों का जैसे जो कॉन्ट्रैक्ट है वो तो एक्सटेंड होता ही रहता है एनएचएम के अंदर, ठीक है, तो पाँच साल के बाद अच्छी खासी सैलरी यहाँ पे आप लोगों को ग्रेड पे वगैरह के साथ मिलनी लग जाती है। ठीक है, इसके बाद जो इसका एग्जाम है वो चौबीस जनवरी को रहने वाला है। ठीक है, और इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन वगैरह हैं वो अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सेकंड नंबर पॉइंट पे तीन से उन्नीस के लिए उम्मीदवार जो ये फॉर्म वगैरह है लास्ट डेट क्या रहेगी, तेरह जनवरी दो हज़ार तेईस दस बजे से साढ़े सात बजे। ठीक है, यानी कि तेरह जनवरी से पहले पहले आप लोगों को चार बजे से पहले पहले फॉर्म अप्लाई कर लेना है। और जो फीस दो सौ रुपये इसकी रहने वाली है Lab Technician, स्टाफ नर्स और ANM वाले कैंडिडेटों के लिए। ठीक है, ये सब चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी। दूसरी जो एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो Jhajjar डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट हैं, ठीक है, वही ये फॉर्म अप्लाई करें, ताकि क्योंकि इसके अंदर जो एक्स्ट्रा वेटेज है, लोकल एरिया वेटेज, ठीक है, वो बीस नंबर है, वो सिर्फ Jhajjar के कैंडिडेट को ही मिलते हैं, अदर जो डिस्ट्रिक्ट है उनको नहीं मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं मैक्सिमम चांसेस रहते हैं, यानी कि सौ परसेंट ही हम लोग बोल सकते हैं, और सिर्फ Jhajjar डिस्ट्रिक्ट के ही कैंडिडेट इसके अंदर लगने वाले हैं। अब आप लोगों को अगर ये लोकल वेटेज एरिया के नंबर 20 नंबर जो होते हैं ये चाहिए हैं। तो आप लोगों को इन जो ये सात आईडी दे रखी है इनमें से कोई भी तीन आईडी साथ में आप लोगों को फॉर्म अप्लाई के टाइम पे लगानी है, तभी आप लोगों को ये नंबर एक्स्ट्रा जो मिल रहे हैं Jhajjar डिस्ट्रिक्ट वाले कैंडिडेटों को मिल जाएंगे, ठीक है। बाकी कुछ कंडीशन है वो आप लोग खुद पढ़ लेना। और इसके बाद कुछ भी अगर आप लोगों को इसके रिगार्डिंग इंक्वायरी चाहिए तो यहाँ पे ऑफिशियली जो वहाँ का नंबर दे रखा है इस नंबर पे आप लोग पूछ सकते हो, कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो इस नंबर से ले सकते हो। और लास्ट में यही बोलूँगा, वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, और जो अपना Telegram Group है Haryana Nursing Students नाम से सर्च भी कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक भी मिल जाएगा, वहां पे ये इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भी मिल जाएगा। जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको फिल करना है, ठीक है। उसके बाद जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं वो सभी साथ लगाने हैं। Jhajjar डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट को तीन आईडी जिसके अंदर एड्रेस मेंशन हो, जो मैंने ऑलरेडी आपको पहले कुछ ही देर पहले बताया था इसी वीडियो के अंदर, वो उनमें से कोई भी सात में से तीन आईडी आपको लगानी है, ठीक है। दो सौ रुपये फीस रहेगी। ये सब चीज़ें आप लोगों को Jhajjar डिस्ट्रिक्ट के जो सिविल हॉस्पिटल है वहाँ पे जाके NHM ऑफिस मिलेगा, वहाँ पे आप लोगों को सबमिट करवाना है, ठीक है। ये सब चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी, लास्ट डेट बता दी, एप्लीकेशन फॉर्म बता दिया है। और और भी कुछ डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अंदर कमेंट कर सकते हो, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर जाके हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हो। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।